हेलो दोस्तों, welcome to fundamentaltrader. आज की इस वीडियो में मैं गेल इंडिया के स्टॉक को लेकर आया हूं और ये जो वीडियो है एक टेक्निकल वीडियो होने वाली है और डिटेल एनालिसिस ऑलरेडी मैंने पहले की वीडियो में बना कर रखी है, आप चाहो तो जाके देख सकते हो। आज के दिन जो प्राइस एक्शन चल रही है वो माइनस फोर परसेंट डाउन है और, और आज की जो कैंडल स्टिक पैटर्न है आप देखिए, एक फुल फील्ड एक रेड कैंडल बनी है, एक डार्क कैंडल बनी है और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि पिछले तीन दिन की जो लो है उसे ब्रेक करके नीचे क्लोजिंग दी है। तो शॉर्ट टर्म के लिए एक बेयरिश मोमेंटम बनते हुए दिखाई दी है और ये टेक्निकली है, हर कोई जज कर सकता था। अगर आप वीकली चार्ट पे आपको दिखाता हूँ मैं, आप देखो आपके सामने ये वीकली चार्ट लगा रहा हूँ। आप देखो ये जो वीकली चार्ट है, आप वीकली चार्ट पे देखो ये जो लेवल से रिजेक्शन मिली है ये कोई पहली बार नहीं है। अगर आप इस लेवल को देखो, इस जोन को देखो, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट जोन है। इस लेवल को क्रॉस करने में ये काफ़ी टाइम लगा दिया, पिछले दो साल से इस लेवल को क्रॉस नहीं कर पा रहा है गेल इंडिया और फिर से वहीं पर जाके अटका। तो ये इसका फोर्थ अटेम्प्ट है, पहला अटेम्प्ट, दूसरा अटेम्प्ट, तीसरा अटेम्प्ट किया, फोर्थ अटेम्प्ट किया, नहीं हो पाया। अभी जो है वो फिफ्थ अटेम्प्ट कर रहा है। अगर इसे क्रॉस करके इसको ऊपर क्लोजिंग देता है तो समझ लीजिए बिल्कुल ही मतलब रॉकेट होने वाला है गेल इंडिया। और अगर मैं टारगेट की बात करूं तो टारगेट मिनिमम 200, 200 तो शॉर्ट टर्म में टारगेट आएगी। अगर इसके ऊपर क्लोजिंग देके सस्टेन किया तो दो सौ रुपये की टारगेट मिनिमम है और जो मैं एस्टिमेट कर रहा हूँ वो 240 का है। तो ये एस्टिमेशंस है, ये टारगेट्स है जो फ्यूचर के टारगेट जो लगते हैं मुझे ये बन सकता है, क्योंकि मुझे लगता है कि अब जो सिचुएशन आया है ये इस बार ये ब्रेकआउट दे देगा। क्यों दे देगा? क्योंकि गैस की जो डिमांड है, गैस की डिमांड बढ़ती ही जा रही है। अगर आप न्यूज़ पढ़ते होगे तो आपने हाल में ही एक आर्टिकल आई थी जहाँ पे ये बताया जा रहा था कि गैस की इतनी ज़्यादा डिमांड हो गई है कि जो गैस के प्राइजेस भी अब भागने लगे हैं, गैस के प्राइजेस अब इंक्रीज किए जा रहे हैं। तो गेल इंडिया जो है वो डिस्ट्रीब्यूटर है बाय बिजनेस, तो आपको गेल इंडिया के अंदर बिल्कुल भी बाय करके चलना चाहिए और अगर आपके पास ऑलरेडी पोजीशन है तो आप होल्ड कीजिए। तो ये आपके सामने ये होल सिचुएशन है, आप वीकली चार्ट पर जाकर एक बार एनालाइज करोगे तो आपको पूरा डाटा क्लियर हो जाएगा कि कहाँ पे ये टेक्निकली प्रॉब्लम है। मुझे कोई न्यूज़ नहीं दिखाई देती है, बट ये जो गैस सेक्टर की जो स्ट्रेस में है वो पूरे के पूरे इंडेक्स स्ट्रेस में है। आप गुजरात गैस देख लो, गुजरात गैस हो गई, आईजीएल हो गई, एमजीएल हो गई, देखो ये सब के सब स्ट्रेस में है, तो पूरे इंडेक्स जो है वो स्ट्रेस में है, तो कोई नई बात नहीं है। और पूरे गैस सेक्टर के लिए ना एक इम्पॉर्टेंट जोन है ये। अब जो अगर ये ब्रेकआउट आएगा तो फिर ये लंबे टाइम के लिए वो ट्रेंड में रहेगा। जैसे कि मैंने आपको बताया वन और टू ईयर जो है वो शुगर इंडस्ट्री, गैस इंडस्ट्री और एनर्जी सेक्टर जो है वो सब के सब बुलिश रहेंगे, रैली दिखाएंगे, बिल्कुल ही एकदम ताबड़तोड़ रैली दिखाएंगे।
तो टारगेट मैंने आपको बताए हैं मिनिमम 200 और 240 तो जाएगा ही जाएगा। इसके बाद की वीडियो में अपडेट करता रहूँगा और टेलीग्राम से आप ऐड हो सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, आपको अपडेट्स मिलते रहेंगे। और अगर आपको गेल इंडिया के अंदर, अंदर एंट्री लेनी है, आपको इस तरह के टारगेट चाहिए, बिग रिटर्न्स चाहिए, स्विंग ट्रेडर हैं आप, तो आपको टेलीग्राम चैनल पे आना होगा, क्योंकि इस टाइम पे अभी एंट्री नहीं है, लेकिन जब एंट्री मिलेगी तो मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे ही अपडेट कर पाऊँगा। तो टेलीग्राम चैनल पे ज़रूर ऐड हो जाइए। तो जैसे कि मैंने आपको बताया टेक्निकली ये है, अगर आप शॉर्ट टर्म के ट्रेडर अपने कैपिटल को लॉक नहीं करना चाहते हैं और एक स्टॉप लॉस चाहिए आपको, तो आपका जो स्टॉप लॉस होगा ये, वो और ये वाली लेवल होगी, ठीक है, ये वाली जो लेवल है 155, 155 की आप स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। अगर 155 के नीचे क्लोजिंग देता है तो आप वहाँ से एग्जिट कर सकते हैं। शॉर्ट टर्म के ट्रेडर है तो शॉर्ट टर्म के ट्रेडर के लिए स्टॉप लॉस ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि तो 155 के लिए स्टॉप लॉस है आप, आप लोगों के लिए जो लॉन्ग टू मिड टर्म के होल्डर हैं वो मुझे लगता है आपको होल्ड ही करना चाहिए, क्योंकि गैस सेक्टर बुलिश है और बुलिश रहने वाला है, तो डाउन ट्रेंड में जाने का भी कोई चांस नहीं लगता है मुझे। और ये जो है बस टेक्निकली है, कोई न्यूज होता या फिर नहीं भी न्यूज होता तो ये फॉल ज़रूर आती। ये जो आप फॉल देख रहे हैं ये आना ही आनी थी। सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस को रेस्पेक्ट मिलता है और ये एग्जैक्ट रेजिस्टेंस पे है, तो कोई बड़ी बात नहीं है, कोई नई बात नहीं है और कोई स्ट्रेस लेने की भी बात नहीं है। और बने रहिए स्टॉक में। और एंट्री चाहिए तो टेलीग्राम पे आ जाइए, या फिर किसी तरह की कोई क्वेरी होती है तो वीडियो में कमेंट कर सकते हैं। कुछ अच्छे फंडामेंटल्स वाले स्टॉक में अगर आप ट्रेडिंग करना चाहते हो तो मेरे साथ मेरे टेलीग्राम चैनल पे जुड़ जाओ। मैं वहाँ पे आपको अच्छे फंडामेंटल के स्टॉक्स बताता हूँ, वहाँ पे अच्छे आपके रिटर्न बन सकते हैं, मोर देन 5%, मोर देन 10% के रिटर्न बनेंगे आपके। तो न्यू चैनल है अभी, अगर आप चाहो तो ऐड कर सकते हो। मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया, कमेंट में पिन कर दिया है। टेलीग्राम की लिंक अगर कमेंट में ओपन नहीं होती है तो वीपीएन ऑन कर लेना, वीपीएन लगाने के बाद ओपन लिंक हो जाएगी। लेकिन ज्वाइन करने से पहले आप ये भी समझ लीजिए कि अगर आप हर दिन पैसा कमाना चाहते हैं तो ये टेलीग्राम चैनल आपके लिए नहीं है, जहाँ पे आपको हर दिन पैसा बनाने का कॉल्स, बाय कॉल्स या फिर सेल कॉल्स नहीं मिलता है। ये पोजिशनल ट्रेडिंग है, कि शॉर्ट टर्म की ट्रेडिंग है। तो अगर आप भी इस तरह के ट्रेडर हैं, सेम टाइप के स्टाइल है आपकी, तभी आप आकर इस चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं।